आप देख रहे हैं Asia News India और मैं हूं आपके साथ राहुल। भारतीय क्रिकेट टीम के कोच रवि शास्त्री का कॉन्ट्रैक्ट होने वाला है खत्म। बीसीसीआई के पास दूसरा विकल्प राहुल द्रविड़ का है। हम आपको बता दें कि एक तरफ वर्ल्ड टी ट्वेंटी का आगाज हो चुका है, जहां पे 24 अक्टूबर इंडिया और पाकिस्तान का मैच होने वाला है। वहीं इसी बार रवि शास्त्री का कोच का पद, जो कि उनका कॉन्ट्रैक्ट था बीसीसीआई के साथ, अब वो खत्म होने वाला है। ऐसे में बीसीसीआई के अध्यक्ष रहे सौरव गांगुली, उनका मन पसंदीदा खिलाड़ी जो कि राहुल द्रविड़ थे, उनको कोच बनाने की बात चल रही है। का कहना है कि रवि शास्त्री के कोच का पद अब राहुल द्रविड़ संभालने वाले हैं। भारतीय टीम के पूर्व कप्तान राहुल द्रविड़, जो कि सभी के मन पसंदीदा खिलाड़ियों में से एक है, वहीं सौरव गांगुली ने कहा है कि राहुल द्रविड़ एक अच्छे कोच के तौर पे भी देखे जाते हैं।
भारत के बी टीम के कोच रहे राहुल द्रविड़ अब भारत के ए टीम का नेतृत्व करने वाले हैं, जहां पे रोहित शर्मा, विराट कोहली, भुवनेश्वर कुमार जैसे बड़े-बड़े खिलाड़ी होंगे।
हम आपको याद दिला दें कि राहुल द्रविड़ एक बार भारत टीम का मार्गदर्शन भी कर चुके हैं, जहां पे भारत की ए टीम रवि शास्त्री के साथ टेस्ट सीरीज खेल रही थी, वहीं पे भारत की बी टीम के साथ श्रीलंका का दौरा था, जहां पे भारत को एक शर्मनाक हार का सामना भी करना पड़ा। भारत के कुछ मुख्य खिलाड़ी शिखर धवन, जो कि इस टीम का कैप्टन थे, वहीं उप कप्तान भुवनेश्वर कुमार थे। कुछ अहम खिलाड़ी जैसे कि सूर्य कुमार यादव, मनीष पांडे, मयंक अग्रवाल को कोरोना के कारण मैच से बाहर रखा गया था। वहीं पे इन सभी का रिप्लेस भारत की सी टीम के साथ खिलाना पड़ा था, इसमें से भारत को एक हार का सामना करना पड़ा।
रवि शास्त्री के नेतृत्व में भारत कई जगहों पे इतिहास रच चुका है, चाहे वो गावा का ग्राउंड हो या फिर लॉर्ड्स का। बीच में खबरें ये भी आ रही थी कि विराट कोहली की रवि शास्त्री से अनबन चल रही है, पर विराट कोहली ने इसे मीडिया को ठुकराया और कहा कि रवि शास्त्री हमारे कोच है और हम दोनों में कोई अनबन नहीं चल रही है।
विराट कोहली ने ये भी बयान दिया है कि रवि शास्त्री का योगदान भारतीय टीम कभी नहीं भूल सकती। आई के हेड जयशंकर और अध्यक्ष सौरव गांगुली के मन पसंदीदा खिलाड़ी अब राहुल द्रविड़ भारतीय टीम का मार्गदर्शन करने वाले हैं। हम आपको बता दें कि राहुल द्रविड़ का एक और नाम है जो कि the wall के नाम से जाना जाता है, यानी एक दीवार जिसे भेदना असंभव है। उनका ये नाम बैटिंग के बदौलत, जहां पे उनका डिफेंस अच्छा होने के बदौलत पड़ा था।
वाली बात अब ये है कि वर्ल्ड टी ट्वेंटी का आगाज़ तो हो चुका है, देखना ये है कि क्या इससे पहले रवि शास्त्री इस दौरे पे आएंगे या फिर इस दौरे के ख़त्म होने के बाद वो कोच का पद छोड़ने वाले हैं। ऐसी तमाम खबरें के लिए आप बने रहे Asia News के साथ। नमस्कार।